जय हिंद, स्वागत है आपके अपने YouTube channel TheCannyNews पे। उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, कुशल मंगल होंगे, क्योंकि ये जो डबल म्यूटेंट वाला सेकेंड वेव है कोविड पेंडेमिक का, ये बहुत ही खतरनाक है, तबाही मचा के रखा है। हर जगह हमारे लोग त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहे हैं, देख के दिल बैठा जाता है। साथियों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे। जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, हमारे प्यारे व्यूअर हैं, जो हमारे वीडियो को देखते हैं, आपकी हमें चिंता लगी रहती है। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट मैं ये कर रहा हूं आज कि आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि I am well, मैं स्वस्थ हूं, कुशल मंगल हूं, जिससे मेरे को काफ़ी खुशी होगी। साथियों, बिना देर करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम मालगोदाम श्रमिकों से संबंधित एक छोटी सी लेकिन बहुत ही प्यारी और गुड न्यूज देने वाले हैं। तो साथियों, फटाफट वो न्यूज आपको बताते हैं। Ministryofrailway के ट्विटर हैंडल से एक जानकारी दी गई है ट्वीट करके। इसमें क्या लिखा हुआ है सबसे पहले अक्षर से आपको पढ़ के बताते हैं, उसके बाद विस्तार से समझाएंगे। इसमें लिखा हुआ है, a new goods loading platform and rest room has been provided at Peddapalli station in Telangana. It will provided rest facility to the labour working at the goods shed. Food grain is predominantly handled at this station. वैसे प्रीडोमिनेंटली की जगह पे मेनली लिख देते तो बोलने में काफ़ी आसान होता। खैर, हम आपको इसका विशेष मतलब समझाते हैं। इसमें कहा गया है कि एक नया गुड्स लोडिंग प्लेटफॉर्म का निर्माण किया गया है, जिसमें मुख्य रूप से जो ध्यान देने वाली बात है वो Goods shed worker के लिए रेस्ट रूम बनाया गया है। इस रेस्ट रूम में हमारे मालगोदाम श्रमिक आराम कर सकेंगे, रेस्ट कर सकेंगे। जो फूड ग्रेन है, जो खाद्यान्न है, उसके रख रखाव पे विशेष रूप से ध्यान दिया जाएगा। इस पे मुख्य फोकस होगा कि अनाज जो है वो सड़े नहीं, खराब ना हो, बर्बाद ना हो, इसका लोड अनलोड समय पे हो। इन सभी बिंदुओं पे मुख्य रूप से ध्यान दिया जाएगा। तो इसमें अब कई हमारे श्रमिक बंधु ये सोच रहे होंगे कि इसमें कौन सी बहुत बड़ी बात है। तो साथियों, वास्तव में अगर देखा जाए तो ये बहुत बड़ी बात है, बेसिक नीड से जुड़ा हुआ ये मुद्दा है। और एक नीड आपका पूरा होता है तो जाहिर सी बात है दूसरे नीड के लिए आप स्ट्रगल कीजिएगा और पूरा कीजिएगा। कहने का मतलब ये है कि वर्तमान समय में जितने भी स्टेशन है जहां पे माल गोदाम है, जहां पे माल गोदाम श्रमिक है और वहां पे ये फैसिलिटी नहीं है, तो आने वाले समय में बहुत जल्द वहां पे भी रेस्ट हाउस की व्यवस्था की जाएगी, जिसमें बिजली, पानी, पंखा, वॉशरूम, बाथरूम की व्यवस्था होगी, जिससे जो श्रमिक बंधु हैं उनका बेसिक ज़रूरत पूरा हो जाएगा, आराम कर सकेंगे, पंखे का हवा ले सकेंगे, पानी स्वच्छ पी सकेंगे, लैट्रिन बाथरूम का यूज कर सकेंगे। क्योंकि वर्तमान समय में जहां पे ये चीज़ नहीं है वहां पे उनको स्टेशन पे जाना पड़ता है और कई तरह की परेशानियों का सामना झेलना पड़ता है।
जब स्पेशल उनके रेस्ट रूम का व्यवस्था होगा तो जाहिर सी बात है उसकी फैसिलिटी में काफ़ी इजाफा होगा और आने वाले समय में बहुत जल्द ये सभी माल गोदामों पे फैसिलिटी उपलब्ध होगी जहां जहां पे वर्तमान समय में ये नहीं है। क्योंकि रेल मंत्रालय भारत सरकार का मुख्य फोकस माल ढुलाई में वृद्धि करना हो, इस फील्ड में बहुत अधिक इनिशिएट भारत सरकार ले रही है, चाहे वो फ्रेट कॉरिडोर का मैटर हो या फिर विशेष प्रकार के खाद्य सामग्री को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने की बात हो, या फिर जो है नए नए Goods Shed निर्माण करने की बात हो, या फिर फ्रेट कॉरिडोर के माध्यम से माल ढुलाई का जो स्पीड है दुगना करने की बात हो, माल ढुलाई का जो लक्ष्य को बढ़ाने की बात हो, रेवेन्यू जनरेट करने की बात हो, हर चीज पे भारत सरकार ऑर्गेनाइज तरीके से इस पे कार्य कर रही है, जिससे कि माल ढुलाई में तेजी लाया जा सके, रेवेन्यू में बढ़ोतरी किया जा सके। क्योंकि भारतीय रेल का रेवेन्यू का जो मुख्य सोर्स है वो माल ढुलाई, मालगाड़ी, गुड्स ट्रेन ही है, जिसकी वजह से भारत सरकार रेल मंत्रालय गुड्स ट्रेन पे विशेष फोकस कर रही है, विशेष ध्यान दे रही है। अगर आप फाइनेंशियल ईयर की कंपेयर कीजिए, चाहे वो अठारह उन्नीस का उन्नीस बीस से कीजिए या उन्नीस बीस का बीस इक्कीस से कीजिए, तो आप देखिएगा कि साल दर साल जो मालगाड़ी का जो रेवेन्यू है वो बढ़ते जा रहा है, माल गोदाम की संख्या बढ़ते जा रही है, माल गोदाम श्रमिकों की संख्या बढ़ते जा रही है, फ्रेट कॉरिडोर का विस्तार होते जा रहा है। और इन सभी बिंदुओं का विश्लेषण करने के उपरांत हम ये कह सकते हैं कि आने वाले नज़दीकी भविष्य में माल गोदाम श्रमिकों की फैसिलिटी में जबरदस्त फायदा होगा, इजाफा होगा, आपकी फैसिलिटी में बढ़ोतरी होगी, ऐसा मेरा विश्वास है, उम्मीद है। और साथ ही उम्मीद पे दुनिया टिकी हुई है, इसलिए आप भी उम्मीद कीजिए। एक उम्मीद ये भी है कि ये वीडियो, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। साथ ही साथ इसी तरह का छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी जानकारी हम आपको देते हैं, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए और अपना विशेष रूप से ध्यान रखिए, अपने घर वाले का ध्यान रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।